मनोज पांडे जी की बात कर रहे हो, असली चेहरा अभी
जी जी मुख्य सचेतक थे आपकी पार्टी के, मुख्य अखिलेश यादव सबसे ज्यादा भरोसा करते थे।
है, लोग हैं, ये ऐसे लोग हैं, ये अवसरवादी लोग हैं, समाजवादी लोग नहीं हैं।
हाँ
आज
के बात किए मोदी जी बोलते सनातन है, उनकी माता जी खत्म हुई, क्यों टकला नहीं छिलवाए, क्यों मुंडप नहीं हुए, सिंह मिल लिए, उनको जेल भेज दिया गया।
हाँ। हाँ। हम्म हाँ। हाँ।
आप बताइए गलत है सही है, आप बताइए अब।
हाँ।
अरे आप सही हुआ गलत हुआ आप बताइए ना, बोले बोलिए, हम से बोलिए, आप बोले सही है गलत हुआ, क्यों नहीं?
नहीं हम नहीं बोलेंगे ना, आप बोलिए ना।
बीके
क्या होगा
जो अपनी औरत का नहीं हुआ देश का क्या होगा?
तो रामनवमी करवाते उद्घाटन, रामनवमी करना चाहिए था ना। अधूरा काम, अधूरा काम क्यों? अखिलेश भैया मेरे इटावा मंदिर बनवा रहे हैं।
अच्छा अधो, अधो,
नहीं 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 नहीं, अखिलेश भैया मेरे इटावा मंदिर बनवा रहे हैं। सुनो इधर आओ,
राम को वो लाए हैं कि राम उनको लाए हैं?
अब आप बताइए ना।
हाँ?
नहीं नहीं, राम मोदी लड़ुआ क्या है जो यूपी में।
हाँ इधर आओ। हाँ हाँ
ये मोदी जी का विकास है, ये उत्तर प्रदेश का विकास है।
हाँ
देखिए देखिए दिखा रहे हैं, ये मोदी जी उत्तर प्रदेश का विकास है, ऐसे ही विकास करे लखनऊ।
हाँ हाँ कहाँ का है? कहेंगे जहां पर समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ता रहते हैं। एस आर में मुकेश कुमार और अभी हम मौजूद है महाराष्ट्र के शिवाजी पार्क में, जहां पर राहुल गांधी भारत जोड़ो न्याय यात्रा का आज समापन हुआ है। आज सत्रह तारीख है, राहुल गांधी की न्याय यात्रा मणिपुर से लेकर आज महाराष्ट्र में खत्म हो रही है। हमने कांग्रेस के तमाम सारे कार्यकर्ताओं से बात करी और यहाँ का पूरा माहौल दिखाया। दिखाइए थोड़ा सा इस साइड में। और यहाँ पर कार्यकर्ता, उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी सबसे ज्यादा एक्टिव है, जहां पर इंडिया अलायंस का सबसे बड़ा पुरोधा समाजवादी पार्टी उत्तर प्रदेश में माना जाता है। कई सारे कार्यकर्ता हैं और समाजवादी पार्टी का सबसे बड़ा जो इस समय का नारा है पी डी ए, पिछड़ा, दलित और अल्पसंख्यक। जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर महाराष्ट्र में क्या है माहौल इंडिया गठबंधन का और क्या होने वाला है इस बार के Loksabha election दो हज़ार चौबीस में।
साल से सरकार चल रही है, वो एक तानाशाही सरकार है।
जी जी
देश बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर के बनाए हुए संविधान से चलेगा, ना कि धर्म से चलेगा।
जी जी
भारतीय जनता पार्टी के लोग सिर्फ धर्म की बात करते हैं, मंदिर की बात करते हैं, मस्जिद की बात करते हैं, कब्रिस्तान की बात करते हैं, शमशान की बात करते हैं, लेकिन कभी इनके मुंह से आप लोगों को रोजगार मिले, बच्चों को पढ़ने के लिए स्कूल हो, कॉलेज हो, मेडिकल कॉलेज हो, हॉस्पिटल हो, ऐसा कुछ भी ये बात नहीं करते, सिर्फ धर्म की बात करते हैं।
हम्म हम्म जी हम्म हम्म हम्म
और देश धर्म से नहीं, देश संविधान से चलेगा। आप मुझे बताइए, अगर कोई भी आदमी हो अपने बच्चों को पहले स्कूल भेजेगा कि पहले मंदिर भेजेगा? मैं भी हिंदू हूँ, मैं भी भगवान को मानता हूँ, हम लोग भी यदुवंशी हैं। इसका मतलब ये नहीं कि हम धर्म को इतना ज़्यादा करते हैं।
तो आप बीजेपी वाले हिंदू नहीं हो। आज हिंदू की कैटेगरी दो तरह की हो गई है। उत्तर प्रदेश में कहा जाता है हिंदू दो तरह के हैं, एक भाजपा वाले हिंदू और एक दूसरे हिंदू।
जी जी जी
तो आप कौन वाले हिंदू हैं?
देखो, अगर हिंदू हिंदू की हिंदू की बात करोगे तो आप हिंदू जो धर्म तो कहीं है ही नहीं।
हाँ। हम्म
आप चाहे रामचरित मानस उठा कर देख लीजिए, भगवान श्री कृष्ण का गीता उठा कर देख लीजिए, सनातन धर्म है, हिंदू धर्म नहीं है। हिंदू धर्म सिर्फ ये पाखंडियों जो मंदिर के ठेकेदार बन के बैठे हैं, पंडे पुजारी, ये सिर्फ पर्सनल है कि हिंदू धर्म बनाए हैं अपने रोजी रो, रोटी के लिए, बाकी हिंदू कोई धर्म ही नहीं है।
जी
आज जो देश में हालात हैं, अगर यही हालात उन्नीस सौ सैंतालीस में होते तो आज देश आज़ाद नहीं होता है।
जी
देश चलेगा हिंदू मुस्लिम एकता से, एकता का हिंदू मुस्लिम साथ चलेगा, यह ऐसी भावना होनी चाहिए, लेकिन इनके अंदर तो नहीं।
जी जी। अच्छा, ए, ए, एक हमारा सवाल है, आप कह रहे हैं हिंदू देश संविधान से चलेगा। आपकी पार्टी के एक नेता थे Swami Prasad Maurya, जिन्होंने पार्टी छोड़ी सिर्फ इसलिए कि वो लगातार पाखंडवाद तमाम चीजें मुद्दे उठा मुद्दे उठा रहे थे, और आप ही के पार्टी के चाहे मनोज पांडे हो, राकेश सिंह हो, अभय सिंह हो, तमाम सारे लोग, नॉलेज है कि नहीं यूपी के बारे में, ये लोग लगातार स्वामी के खिलाफ बोल रहे थे।
जी जी
वो पीडीए की बात कर रहे थे और वो लोग कह रहे थे वो धर्म पर प्रहार कर रहे हैं। Swami Prasad Maurya पार्टी छोड़कर दूसरी पार्टी बना लेते हैं, उसके बाद समाजवादी पार्टी को छोड़कर मनोज पांडे, अभय पांडे पलट जाते हैं। क्या कहेंगे इस पर?
देखिए, ये जो मनोज पांडे जी की बात कर रहे हो, असली चेहरा अभी अभी
हाँ जी जी। मुख्य सचेतक थे आपकी पार्टी के, मुख्य अखिलेश यादव सबसे ज्यादा भरोसा करते थे।
ठीक है, मैं मैं वही बात कर रहा हूँ। ये ऐसे लोग हैं, ये ऐसे लोग हैं, ये अवसरवादी लोग हैं, समाजवादी लोग नहीं हैं।
हाँ हम्म
आज इसके पहले जब बसपा की सरकार उत्तर प्रदेश में हुआ करती थी, ये एक तरफ से ज़्यादा से संख्या में इनके समाज के लोग तो उसमें सांसद विधायक बन, बना करते थे।
जी हाँ।
आज जब समाजवादी पार्टी की सरकार बनी तब ये इतिहास गवाह है, चाहे मुगलों का इतिहास उठा के देख लो, अंग्रेजों का इतिहास उठा के देख लो, ये ऐसे ये ऐसे सब, ये ऐसे समाज के लोग हैं जो सिर्फ चापलूसी करते
हम्म जी।
अमर रहे, अमर रहे,
हैं, जो सिर्फ चापलूसी करते हैं। इनका मकसद एक है, इनका
अमर रहे, अमर रहे।
एक मिनट, आवाज नहीं आनी।
इनका मकसद एक ही है कि हमें सत्ता का सुख लेना है, सत्ता का लाभ लेना है।
हम्म हम्म
आज देखिए, जब पंडित जवाहरलाल भाई साहब जरा शांत रहे,
मुलायम था।
तो चलिए देखिए, लोगों का उत्साह बहुत ज्यादा है, लोगों का उत्साह बहुत ज्यादा है। और समाजवादी, अच्छा एक सब कुछ छोड़िए, इलेक्टोरल बॉन्ड को लेकर इस समय बड़ा खुलासा हुआ है। अखिलेश यादव ये कह रहे हैं चंदा दो धंधा लो, बीजेपी कर रही है। अब सबसे बड़ी बात है, सबसे ज्यादा जो चंदा मिला है भारतीय जनता पार्टी को मिला है, दूसरा सबसे ज्यादा चंदा मिला है तृणमूल कांग्रेस को मिला है, उसके बाद आती है आम आदमी पार्टी और कांग्रेस। समाजवादी पार्टी, तेजस्वी यादव की पार्टी, इन लोगों को चंदा क्यों नहीं देते लोग?
इन लोगों को चंदा ऐसा नहीं नहीं देते, इन लोगों को जो ईमानदार लोग हैं, जो सच्चे लोग हैं, वो चंदा देते हैं।
हाँ हाँ हाँ
लेकिन जो दो नंबर वाले हैं, जिनके पास ब्लैक मनी है, वो लोग बीजेपी को चंदा अपने आप को बचाने के लिए दे रहे हैं, बचाने के लिए दे रहे हैं। हम
करेंगे।
धर्म के बात किए, मोदी जी बोलते सनातन है, उनकी माता जी खत्म हुई, क्यों टकला नहीं छिलवाए, क्यों मुंडे नहीं हुए बताइए।
हाँ हाँ हम्म हम्म
अब अब सनातन भी है ना, सनातन मान रहे हैं तो सनातन धर्म क्या है?
हम्म
अपने माता जी को दाग दिए तो मुंडी छिलवाना चाहिए, क्यों?
वो कहते हैं अट्ठारह बीस घंटे काम करते समय नहीं मिलता।
अरे कुछ नहीं करते, अस्सी हराओ भाजपा भगाओ, एक ही नारा है हमारा।
हम्म अच्छा, तो क्या लगता है अस्सी हारेगी?
अरे हारेगी, बिल्कुल हारेगी, हार रही है।
हाँ,
रुके रुके रुके,
वो तो वो तो उत्तर प्रदेश में नारा है, यहाँ का नारा क्या है?
रुको रुको।
हाँ
चालीस का चालीस आएगा, चालीस का चालीस आएगा इधर महाराष्ट्र में।
हाँ, अड़तालीस सीटें में अड़तालीस।
अड़तालीस का अड़तालीस आएगा, चालीस सीट तो पक्का है, चालीस सीट पक्का है।
हाँ अच्छा जी, एक मिनट
कोई भी गठबंधन का कोई भी होगा अपने
आप
जी।
क्षेत्र में अपने।
जो गो, गोदी मीडिया है दिखा रहे तो एक दो सीट, और भगवान नहीं है बता रहे एक दो सीट निकलेगा, विद्वान तो नहीं बता देंगे एक सीट निकल रहा है।
हाँ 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 हाँ।
और क्या बोल, और
कल अखिलेश यादव का एक बयान आया न्यूज एटीन इंडिया को लेकर, उन्होंने कहा कि एक ऐसा चैनल है सुबह उठते मान पानी पीते चाय पीते मान हमें गालियां देने लगता है, क्या कहेंगे इस पर?
अरे गालियां देती है गोदी मीडिया, पैसा बिकी है आप लोग जैसे जैसे आप आप लोग इसी मीडिया से बिके हैं तो पैसे में।
हाँ? हाँ, अरे क्या कहेंगे भैया?
मीडिया वाले वैसा काम मीडिया वाले वैसा काम करते हैं, मीडिया वाले वैसा काम करते हैं, इसके लिए उनको ऊपर उंगलियां उठाई जाती
हाँ हाँ हाँ
मणिपुर में क्या कांड हुआ था, कैमरा के सामने ए वोटिंग काट काट कर सियाही लगाकर बीजेपी सरकार बनाई मेयर चुनाव में, मेयर चुनाव में
हाँ हाँ, मेयर चुनाव चंडीगढ़ चंडीगढ़।
और भाजपा चंडीगढ़ में, और भाजपा हार रही है, बोले राष्ट्रीय पार्टी है ना, क्यों सीट नहीं फाइनल की अभी तक?
हम्म, वो तो कह रहे चार सौ पार जा रहे हैं।
अबे अरे क्या बोलूं, जौनपुर में क्या कांड हुआ?
हाँ
वो लहसुन का दाम बता रहे हैं चार सौ पार,
रुको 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 रुको, जौनपुर में
हाँ
लहसुन और कांदे के दाम बता रहे हैं।
जौनपुर में क्या कांड हुआ?
अभी बीच में टमाटर का भाव बढ़ गया था।
अखिलेश जी पूछ रहे हैं कि पुलवामा का क्या हुआ,
हाँ
हाँ,
पुलवामा का क्या हुआ?
हाँ
अखिलेश यादव पूछ रहे हैं बीजेपी से
हम्म
हाँ, पुलवामा
कि पुलवामा का क्या हुआ, पुलवामा का क्या हुआ?
हाँ
आयो ना, जौनपुर में क्या हुआ? अखिलेश यादव से धनंजय सिंह मिल लिए, उनको जेल भेज दिया गया।
हाँ हाँ
आप बताइए गलत है सही है? आप बताइए अब, नहीं आप बताइए सही है गलत है,
हाँ हाँ हम्म
दो मिनट की मुलाकात में ऐसा हुआ है उनके साथ।
जो पुलिस वाला सेल्फी ले लिया उसे
बताइए। हाथ मिला लिए, अखिलेश भैया जेल क्यों गए? सही हुआ गलत हुआ आप बताइए ना।
हम्म
बोले बोलिए, हम से बोलिए, आप बोले सही है गलत हुआ क्यों नहीं?
नहीं, हम नहीं बोलेंगे ना, आप बोलिए ना।
बिके हुए गोदी मीडिया हो, तब गोदी मीडिया हो, नहीं गोदी मीडिया हो।
जी जी हाँ
मैं एक चीज कहना चाहता हूँ मोदी जी से।
आप टिकटॉक बनाते हो क्या?
मोदी जी कहते थे काला धन लाएंगे, सारा खातों का उजागर करेंगे, लेकिन मोदी जी को ऐसी क्या नौबत आन पड़ी कि एस बी आई के खातों को छुपाना पड़ रहा है।
हाँ हम्म अच्छा, क्या कहें इलेक्टोरल बॉन्ड को लेकर क्या कहेंगे जिस तरीके से?
आधी अधूरी जानकारी आई हुई है, अभी आधी अधूरी जानकारी।
हाँ नहीं, अभी सुशांत सिन्हा सुशांत सिन्हा ने कहा कि सुशांत सिन्हा जानते होंगे, हाँ, नव भारत टाइम्स पत्रकार, उन्होंने जैसे ही ये जानकारी आई उन्होंने कहा देखिए विपक्ष के लोग चिल्ला रहे थे अडानी अंबानी का नाम आएगा, एक का भी नाम नहीं आया, बहुत खुश हो रहे थे। बाद में भारत पता चला कि नवयुग उन्हीं की कंपनी है। क्या कहेंगे?
अभी पूरा हिसाब नहीं आया।
नहीं हुआ वो देश का क्या होगा?
हम्म
जो अपनी औरत का नहीं हुआ वो देश का क्या होगा?
हम्म वो कह रहे पूरा देश हमारा परिवार है।
पहले अपना से
गलत बात है। रुको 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 रुको।
जो परिवार पे हमला बोलते थे, इसका मतलब सबसे बड़ा परिवार उनका ही राजनीति में है।
हाँ हाँ हाँ
जितने भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता नेता हैं सब उनका परिवार है, तो इसका मतलब इंडिया में सबसे बड़ा परिवारवाद वही हुए। तो परिवारवाद पे हमला क्यों बोलते थे?
लालू यादव क्या बोले? परिवारवाद के बोलते थे। लालू यादव बोल दिए क्या भाजपा के सभी सभी नेता मोदी परिवार, मोदी परिवार, मोदी मोदी क्या है?
हिंदू है वो।
नौजवानों क्या दर्द समझेगा वो साला? क्या उसको क्या है?
आप शब्द नहीं। हाँ
नौजवानों को क्या समझेगा वो? पेपर लीक करवा दिया दे रहा है, वो समझेगा कुछ? क्या हो गया?
जी जी।
बिहार में शिक्षा जो शिक्षा जो अपने शिक्षक के जो भर्ती हुई, दो बार
हम्म
जिंदाबाद जिंदाबाद।
की भर्ती हुई, एक बार भी पेपर लीक नहीं हुआ। इस बार तीसरी बार का जब पेपर हुआ सर लीक हुआ, क्यों लीक हुआ?
आर ओ का लीक हो गया, यू पी पुलिस का लीक हो गया, जे ई का लीक हो गया।
सरकार जब तेजस्वी जी करवाए पेपर दो बार, पेपर लीक नहीं हुआ, तीसरी बार जब पेपर हुआ क्यों लीक हुआ बिहार में? और जो कहते हैं कि हिंदू हिंदू का नाम लेते हैं, हिंदू है हिंदू है, अयोध्या में मतलब मतलब पूरी तरह से निर्माण नहीं था मंदिर का, गुंबद नहीं बना हुआ था, तो आधे में क्यों उनका शिलान्यास करवाया गया? उद्घाटन करने की क्या जरूरत थी वहां पर?
नहीं, इस बार इस बार हाँ
नहीं नहीं नहीं, उनको इसलिए करवाया कि उनको चुनाव में आ गया था, वोट लेने का था, उनको उद्घाटन करवाया था तो रामनवमी करवाते उद्घाटन, रामनवमी करना चाहिए था ना। अधूरा काम, अधूरा काम क्यों?
पूरे मंदिर का हिंदू शास्त्र में
अखिलेश भैया मेरे इटावा मंदिर बनवा रहे हैं।
अच्छा अधू अधू हाँ
नहीं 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 नहीं, अखिलेश भैया मेरे इटावा मंदिर बनवा रहे हैं, कोई मीडिया वाला नहीं दिखा रहा है। क्यों नहीं दिखा रहा है?
नहीं, आ, ए, ए, एक सवाल, अधूरा मंदिर का उद्घाटन किए इसीलिए उल्टी गिनती शुरू हो गई है क्या?
जी जी
एक के बाद एक? हाँ?
चार सौ पाँच
जी जी इसीलिए
हाँ? भग, रा, भगवान राम उनका साथ नहीं दे रहे हैं क्या?
नहीं दे रहे, नहीं दे रहे।
क्यों?
नहीं दे रहे। सुनो इधर आओ।
सर जी राष्ट्र में
राम को वो लाए हैं कि राम उनको लाए हैं?
अब आप बताइए ना।
हाँ?
नहीं नहीं,
हाँ इधर आओ।
हम तो
राम मोदी रणुआ क्या जो यू पी में जो सरकार चला रही है ना, हमारी सरकार आएगी, उनको घर से गाजा दिखाएंगे
हाँ हाँ दूर दूर दूर। हाँ हाँ
और हिंदू धर्म में हिंदू
निकाल कर।
हाँ हाँ
धर्म में यदि पत्नी जिंदा है, यदि पत्नी जिंदा है तो आप अकेले कोई भी पूजा में बैठ नहीं सकते हैं।
हाँ हाँ
यदि अगर यदि आपकी पत्नी अगर जीवित है तो आप उसको लेकर के कहीं आप पूजा अर्चना कर सकते हैं। लेकिन मोदी ने क्यों ऐसा नहीं किया? क्यों अकेले जाकर वहां के?
मोदी जी कहते पूरा देश हमारा परिवार है, हम उनके लिए जीते हैं।
और और माननीय माननीय राष्ट्रपति जी को सभी को अडानी आए, सभी स्टार आए, तो अपने क्या कहते हैं राष्ट्रपति जी को क्यों नहीं वहां बुलाया गया?
हाँ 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 हाँ
क्योंकि वो अति पिछड़ी जात से आती है, वो आदिवासी जात है, इसीलिए उनको नहीं बुलाया गया। तो इसलिए सर हम लोग ये जो पी डी ए का जो गठबंधन है, जो माननीय अखिलेश यादव जी के नेतृत्व में हम लोग हर जगह, चाहे यू पी हो, चाहे बिहार हो, चाहे बंगाल हो, चाहे गुजरात हो, चाहे यहाँ मध्य प्रदेश हो, चाहे महाराष्ट्र हो, सब जगह हम लोग एकजुट होकर
जी।
अरुण
के वोट करेंगे और इंडिया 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 गठबंधन को।
अच्छा, एक लास्ट सवाल, लास्ट सवाल आप लोगों से। अखिलेश यादव कहते हैं भाजपा को कोई हराएगा तो पी डी ए हराएगा, पिछड़ा दलित अल्पसंख्यक।
सही बोल रहे, पी डी ए जिंदाबाद रहेगा।
जी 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 जी।
पिछली दलित पर संख्या इस बार हारेगी, अस्सी की अस्सी सीट हारेगी।
हाँ हाँ अस्सी की अस्सी की पूरा अस्सी तो यू पी है।
अस्सी हराओ, अस्सी हराओ, अस्सी उत्तर प्रदेश में पूरी हारेगी, अस्सी हराओ।
हाँ चलिए बहुत बहुत धन्यवाद। जी जी जी।
इंडिया गठबंधन का कोई भी प्रत्याशी रहेगा, कोई भी दल का रहेगा, हम समाजवादी कहीं से पूरे महाराष्ट्र में है, वोट पड़ेगा इंडिया गठबंधन को।
हाँ जी जी।
हमारा कैंडिडेट रहेगा या नहीं रहेगा?
भैया हाँ दूर दूर थोड़ा जी
देखिए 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 देखिए, ये मोदी जी का विकास है, ये उत्तर प्रदेश का विकास है।
हाँ
देखिए देखिए दिखा रहे हैं, ये मोदी जी उत्तर प्रदेश का विकास है, ऐसे ही विकास करे।
हाँ हाँ कहाँ का है?
लखनऊ में अखिलेश यादव ने जो एक्सप्रेस हाईवे बनवाया, उस पर जाके तुम प्लेन उतारो, और इस पे देखो ये लड़िया जाने से रोड धस जाता है।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल। तो ए,
ये उत्तर प्रदेश का विकास है हम लोग का। अखिलेश
ठीक है, तो आप
यूपी में यूपी में सपा ही हराएगी बीजेपी को।
हाँ
बीजेपी को यूपी में सपा ही हराएगी और कोई पार्टी नहीं हराएगी।
और कोई नहीं हरा पाएगी।
नहीं नहीं,
तो चलिए आप जी
ये यह जो आपने इंटरव्यू लिया सभी बच्चों का इस महाराष्ट्र के छत्रपति शिवाजी जो है गार्डन के अंदर,
हाँ। हाँ। जी
दस साल हो गए, दस साल हो गए।
तो ये युवाओं का जोश है, युवाओं का जोश है और एक गरीब मजदूर लोगों का आवाज है कि मोदी सरकार दो हज़ार चौबीस में जानी तय है।
जी हाँ। हाँ। हाँ
पूरा पूरी जो है।
जी जी। तो एट लास्ट हम यही कहेंगे, जहां पर समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ता रहते हैं ऐसा जोश और जुनून दिखता है। तो ज... एक मिनट एक मिनट, अखिलेश यादव का एक नारा था पी डी ए, भाजपा को भारतीय जनता पार्टी को हराएगा तो पी डी ए हराएगा। उत्तर प्रदेश में यही नारा चल रहा है। महाराष्ट्र की धरती पर और महाराष्ट्र की धरती पर तमाम सारे समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ता हैं जिनके अंदर जोश जुनून है। और ये जी, अरे कैमरामैन को इधर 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 जी जी, तुम ये इतने भाई साहब, ठीक है ठीक है।
हम लोग।
तो आप देख सकते हैं कि यहां पर अखिलेश यादव के फैन यहां पर भी मौजूद है और ये देख सकते हैं कि हाथों में अखिलेश यादव की तस्वीर को बनाकर यहां पर जोश और जुनून को दिखाएंगे। क्या कहेंगे अखिलेश यादव को?
वो अच्छा काम किए इसके लिए उन, अच्छा काम किए इसके लिए उनका सती से।
आए? अच्छा, तो क्या लगता है कि तो रोजगार मिलेगा?
रोजगार मिलेगा ना, रोजगार मिलेगा।
तो चलिए भैया, फिलहाल आपको बता दें कि तमाम सारे समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ता थे जिनके अंदर आप देख सकते हैं जोश और जुनून बाकायदा बरकरार है। हम अभी हैं महाराष्ट्र की धरती पर शिवाजी पार्क में भारत जोड़ो न्याय यात्रा का ये सत्रहवां मतलब आखिरी दिन था और आज यहाँ पर तमाम सारे इंडिया गठबंधन के कार्यकर्ता आए हुए हैं। उसी में समाजवादी पार्टी के तमाम सारे कार्यकर्ता हैं जिनका कहना है कि भारतीय जनता पार्टी को कोई हराएगा, एन डी ए को हराएगा तो पी डी ए हराएगा। फिलहाल आप लोग क्या सोचते हैं कमेंट में अपनी राय जरूर देते रहिए।